Hello everyone, my name is Aditi Chaudhary. Welcome to my channel. अक्सर हमें अपनी डेली लाइफ में ऐसे Sentences बोलने की ज़रूरत पड़ती है जैसे ये कोई तरीका नहीं है खाना खाने का, ये कोई तरीका नहीं है अपने बड़ों से बात करने का, ये कोई ढंग नहीं है हाथ धोने का, ये कोई ढंग नहीं है हंसने का। आइए देखते हैं कि ऐसे हिंदी के Sentences को English में बोलने के लिए कौन सा रूल फॉलो होता है। इसके रूल में सबसे पहले that's no वे यानी कि that is no वे आता है, जिसका मतलब होता है ये कोई तरीका नहीं है या फिर ये कोई ढंग नहीं है। यहाँ पर इस वे का मतलब तरीका या फिर ढंग से है। इसके बाद टू आता है, इसके बाद वर्ब की फर्स्ट फॉर्म आती है और लास्ट में अदर वर्ड्स आते हैं। अगर सेंटेंस में कुछ बचते हैं तो, नहीं तो हमारा सेंटेंस वर्ब की फर्स्ट फॉर्म पर ही खत्म हो जाता है। चलिए अब कुछ एग्जाम्पल्स देखते हैं जिससे आपको इसका मतलब पूरी तरह से समझ में आ जाए। ये कोई तरीका नहीं है खाना खाने का, या फिर ये कोई ढंग नहीं है खाना खाने का। That's no way to eat. That's no way to eat. ये कोई तरीका नहीं है अपने बड़ों से बात करने का। That's no way to talk to your elders. That's no way to talk to your elders. ये कोई ढंग नहीं है हाथ धोने का। That's no way to wash hands. That's no way to wash hands. ये कोई ढंग नहीं है हंसने का। That's no way to laugh. That's no way to laugh. ये कोई तरीका नहीं है बोलने का। That's no way to speak. That's no way to speak. ये कोई ढंग नहीं है बाइक चलाने का। That's no way to ride a bike. That's no way to ride a bike. अब एक सेंटेंस आपके लिए, ये कोई तरीका नहीं है पढ़ने का, इसको हम English में कैसे बोलेंगे ये आप मुझे कमेंट्स में बताएं। आज की वीडियो में इतना ही। अगर आपने इससे कुछ सीखा है तो प्लीज़ इसे लाइक कीजिए, मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए and make sure you press the bell icon right next to the subscribe button so that you get notified whenever I post new videos. चलिए अब हम मिलेंगे कल एक नए वीडियो में एक नए लेसन के साथ। तब तक के लिए टेक केयर, बाय बाय।